एक चीज है यात्रा। जो लोग भी यात्रा करते हैं उनको बहुत लड़कियाँ मिलती हैं। अगर तुम लाइफ में ज्यादा ज्यादा अलग अलग जगह लड़कियों से प्यार करना चाहते हो तो तुम्हें यात्रा करनी पड़ेगी। अब करना क्या है कि तुम्हें ज्यादातर टारगेट करना है उन जगहों को जहाँ पर लड़कियाँ घूमने जाती हैं, हिल स्टेशंस हो गए और और जगह हो गई जहाँ पर भी लड़कियाँ इकट्ठी होती हैं, खास तौर पर जहाँ पर लड़कियाँ लड़कियाँ ही लड़कियाँ जा रही हैं, वो अपने माता पिता से दूर हैं। माता पिता क्या करते हैं, वो हर वक्त ध्यान रखते हैं कि कौन इससे बात कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है। जब कुछ लड़कियाँ कहीं घूमने आई हुई हैं, तुम्हें क्या लगता है अगर कोई लड़की शिमला घूमने गई है या कहीं पहाड़ों पर घूमने गई है तो वो भगवान से क्या मांग रही होती है, हे भगवान कहीं कोई लड़का ना मिल जाए? नहीं, वो मांग रही होती है कि यहाँ कोई लड़का आ जाए, क्योंकि सभी की फैंटेसीज होती हैं। स्कूल में एक बार मुझसे पूछा गया कि तुम्हें कैसी लड़की पसंद है, कौन सी लड़की पसंद है। मेरा नंबर आने से पहले टीचर ने कम से कम दस बच्चों से पूछा कि तुम्हें कैसी लड़की पसंद है, तुम्हें कैसी लड़की पसंद है, है ना। इन सबसे बात की टीचर ने, मेरा नंबर था दसवां। इन सब नौ लोगों ने क्या कहा, एक ने तो कहा क्लास की साथ वाली फलानी लड़की, दूसरे ने कहा पड़ोसन, तीसरे ने कहा कजन, ठीक है। <laughs> लेकिन दुनिया की कोई भी लड़की नहीं चाहती है कि उसको अपनी ही क्लास के लड़के से प्यार हो जाए। दूरी को समझो, देखो जब तुम दूर कहीं जाते हो ना, मतलब लड़की भी कहीं आई हुई है, तुम भी कहीं आए हुए, जब तुम दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी होते हो और बड़ी दूर होते हो तो खिंचाव होता है। तुमने देखा नहीं होगा कई बार, तो तुमने देखा होगा कि भाई है ना, अपनों से ज्यादा हमें हमें वो आदमी इतना अच्छा नहीं लगता जो दस साल से हमारे साथ है, पांच साल से हमारे साथ है, बचपन में पड़ोस में रहता है। उससे ज्यादा आकर्षण किसकी तरफ होता है, जो नया है, जो चीज दूर होती है। जब हम उसको पहली बार देखते हैं, कोई इलाके से बाहर की चीज, वो इंसान को बड़ी अच्छी लगती है। जब तुम किसी हिल स्टेशन पर जाते हो, वहाँ देखते हो कि लड़कियों की एक बस आई है, बस में से लड़कियाँ उतरी हैं, तो वहाँ जाओ, उनसे बात करो, उनको हेलो कहो, चाहे तुम भी वहाँ घूमने आए हुए हो। लड़कियाँ बहुत पसंद करती हैं इन चीजों को कि हम बाहर कहीं गए हुए हैं, हमसे बाहर कुछ लड़कों ने बात की। के दिमाग के ऊपर से सबसे बड़ा बोझ जो उतरा होता है वो यही होता है कि यहाँ ना माँ बाप, ना भाई, ना चाचा, ना अंकल, कोई नहीं है यहाँ। और भैया वो लड़कियाँ हैं, लड़की, तुम्हें क्या लगता है लड़कियाँ वहाँ जाके सोच रही होती हैं हम यहाँ फुटबॉल खेलेंगे पहाड़ पर? लड़के तो फिर भी सोच रहे होते हैं वहाँ से पानी में छलांग मारेंगे, यहाँ पे क्रिकेट खेलेंगे, इस पहाड़ से उस पहाड़ पे जाएँगे। लड़कियों को एक ही चीज चाहिए होती है, बॉयफ्रेंड, प्यार। वो कोई एडवेंचर नहीं करने गई होती वहाँ। वो तुम्हें क्या लगता है फूल और झरने देखने गई होती? कोई एक आधी हो भी तो वो चलो अपवाद है, छोड़ो उसको। और वो भी अंदर ही अंदर चाहती होगी। इवन जिनके बॉयफ्रेंड हैं, जिनकी शादी हो गई है, वो भी जब पहाड़ों की हवा लगती है ठंडी ठंडी और आजादी महसूस होती है तो उनको होता है कि कोई तो आकर बात करे। अनजान लोगों को बहुत प्यार मिलता है, यात्रियों को बहुत प्यार मिलता है और बहुत सारे लोगों से प्यार मिलता है। अपने इलाके में अपनी ही पड़ोसन से प्यार, अपनी ही क्लासमेट से प्यार। मैंने यहाँ कजन भी बोला ना।
गलत बात बोली ना, कजन बोला ना मैंने, क्यों बोला? क्योंकि ये तुम्हारे गिरे हुए होने की निशानी है कि तुम्हारी पहुंच कितनी सी है, तुम्हारी सोच कितनी छोटी है कि तुम गली से भी बाहर नहीं जाना चाहते लड़की पटाने के। तुम सोफे पर लेटे हुए हो, टीवी देख रहे हो, सामने खिड़की खुली है, पड़ोसन आई हुआ, प्यार हो गया, पड़े पड़े प्यार भी हो गया तुम, और तुम उसे पाना भी चाहते हो। चलो तुम सो, सोचते हो, कुछ लोग सोचते हैं, सोचने दो, लेकिन लड़कियों में से कोई भी नहीं सोच रहा होता कि काश ये पड़ोसी मिल जाए, कि कजन मिल जाए, है किस क्लास में पढ़ने वाला मिल जाए।